पता है इस चैप्टर को पढ़ते समय ना तुम्हें एक बार तो ऐसा लगा होगा कि अबे क्या है ये बायोटेक, जादू है क्या? एंड you know interesting बात क्या है कि इस चैप्टर में ना हमारे पास डेटा काफ़ी है। डेटा काफ़ी है, इसका मतलब क्या है कि बहुत सारा डेटा है हमारे पास, और डेटा है मतलब फ्री फंड के मार्क्स हैं। तो it's like आप डेटा लर्न कर लीजिए, आपको मार्क्स मिल जाएंगे। येस या no? Hi smart people, so you are most welcome to this series 3000 questions. इस सीरीज़ में अब हम आगे बढ़ रहे हैं और आप जानते हैं कि लास्ट सेशन में हमने एक नया चैप्टर स्टार्ट किया था जो कि था बायोटेक एंड इट्स एप्लीकेशन, एक मैजिकल चैप्टर, राइट। तो इस चैप्टर के आज हम सेशन नंबर 2 पे हैं जहाँ पे हम 30 क्वेश्चंस लगाने वाले हैं। होपफुली कि आपने इससे पहला वाला सेशन जो है वो देख लिया होगा। तो ये स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इस मुलाकात को विद अ गुड स्माइल। चलिए सबसे पहले सवाल के साथ हम आगे बढ़ेंगे एंड I am expecting कि यार सवाल को आप खुद से जैसा हर बार रीड करते हैं इस बार भी रीड करेंगे और फिर इसका सॉल्यूशन आप साथ में देख रहे होंगे, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि जो आपके पास इंसुलिन की चेन बनती है ए और बी, है ना, which is made up of 3 chain A B C, जिसमें से सी चेन को हम रिमूव कर देते हैं and that's how we get the mature insulin chain, right. तो आ, उसमें जो आपकी ए और बी चेन है वो कितने कितने अमाइनो एसिड से बनी होती है आपको ये बताना है। फाइन, तो होपफुली आपने आंसर गेस कर लिया होगा। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपका इंसुलिन हार्मोन है ना वो आपकी बना होता है लॉन्ग पॉलीपेप्टाइड चेन से। That means इसका नेचर क्या है, नेचर जो है इंसुलिन हार्मोन का वो है like you can say biogenic amines और I can say peptide hormone, it's a basically a peptide hormone, ठीक है। तो अगर ये एक पेप्टाइड हार्मोन है मतलब ये किससे बना होगा, अमाइनो एसिड से बना होगा। तो अगर आपको मैं बेसिक इंसुलिन का स्ट्रक्चर दिखाऊं इमेच्योर एंड मैच्योर दोनों का, मगर सवाल सिर्फ बात कर रहा है मैच्योर इंसुलिन के बारे में। और मैच्योर इंसुलिन में क्या होता है कि हमारे पास ये एक चेन है जो कि ए चेन मान लीजिए, और दूसरी जो चेन है हमारे पास वो होगी B chain, this one B chain. ये जो दो चेन होती है इसमें से जो ए चेन है वो कितने अमाइनो एसिड की बनी होती है, it is made up of 21 amino acid, ठीक है। और जो बी चेन है वो बनी होती है कितने अमाइनो एसिड की, ये बनी होती है 30 अमाइनो एसिड्स की। And that's how you can say total A plus B chain जो होगा that is 21 plus 30 amino acids, total equals to 51 amino acid की आपका मैच्योर इंसुलिन जो है वो बनता है, ठीक है। मैच्योर इंसुलिन इस तरीके से बनके तैयार होगा। Hopefully you got the answer, है ना। तो आप कह सकते हैं कि ए चेन जो होगी वो कितनी होगी, 21 अमाइनो एसिड की, और बी चेन जो होगी वो 30 अमाइनो एसिड की। That means option number A is the correct answer. Fine, next सवाल देखिए, प्रॉपर्ली रीड करना है खुद से। हाँ, एस्चर्चिया कोलाई जो है is use as a biological research. तो ई कोलाई को आप इन बायोलॉजिकल रिसर्चेस में इस्तेमाल करते हैं फॉर what purpose, या क्यों इस्तेमाल करते हैं? Easy to available, easy to culture, easy to handle, या फिर it can easily multiply inside the host cell, वो ईजिली मल्टीप्लाई हो सकती है।
तो यार देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि उसको कल्चर करना आसान होता है। I know मैंने ये सवाल क्यों लेके आया, बिकॉज बच्चे कंफ्यूज होंगे ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर फोर्थ के अंदर। बच्चे सोच रहे होंगे कि यार जो होस्ट सेल है उसके अंदर ईजिली वो मल्टीप्लाई कर जाएगी, लेकिन आप जानते हैं कि इस चैप्टर के रिस्पेक्ट में अगर देखा जाए सो वी ऑल नो कि यार एस्चर्चिया कोलाई या ई कोलाई खुद ही एक होस्ट की तरह इस्तेमाल होती है जिसके अंदर हम हमारा आर डी एन ए इंसर्ट करते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इंसर्ट करते हैं, तो it is itself acting as a host, right. बाकी हाँ हम जानते हैं कि ऑप्शन तो ये भी ठीक है, मगर हाँ मोर प्रेफर्ड आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिकॉज इसको ईजिली कल्चर किया जा सकता है। विद इन थर्टी मिनट्स ये अपनी साइकिल कंप्लीट कर लेती है, राइट। थर्टी मिनट्स में ये अपनी जो लाइफ साइकिल है वो कंप्लीट करके डिवाइड कर जाती है। तो आप इस लाइक हाफ एन आवर में आप मल्टीपल बिलियन कॉपीज जो है बना सकते हैं, मतलब कुछ साइकिल्स में जाके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं question number three, saying the organisms that carry the foreign gene combination of combination of genetic engineering um, genetic material obtained through the use of modern biotechnology is called as what? तो सवाल आसान है, बट इट जस्ट कि मेरा मन किया इस सवाल को लाने का। कारण इसका ये है कि यार जब आप काफ़ी सारे सवाल कर रहे होते हैं ना, तो कभी कभार बहुत सिंपल सा सवाल भी ना आपके लिए बहुत मुश्किल सा बन जाता है, है ना। तो ऑप्शंस को रीड कीजिए और आप आंसर लगाइए, देखें। चलिए, तो option number D is going to be the correct answer, because उसी को हम कहते हैं क्या, रिकॉम्बिनेंट डीएनए। तो इट्स लाइक कि आपने क्या किया, organism that carry a foreign gene, आपने किसी एक फॉरेन जीन को लिया, मान लो ये फॉरेन जीन है, इसको आपने इंसर्ट कर दिया कहाँ पे, किसी एक दूसरे जीन के अंदर, जो कि मान लो कोई प्लाज्मिड है। तो जब आप इसे इंसर्ट करेंगे इसके अंदर, so you will be getting what, आपको मिल जाएगा आपका R DNA, and that's called as recombination. Fine. तो आप सिंपली कह सकते हैं option number D is the correct answer for this. Question number four देखते हैं, कह रहा है enzyme polygalacturonase is responsible for vegetable softening या सॉफ्टनिंग ऑफ फ्रूट या शुगर केन या one and two both options. Again ये सवाल भी ऐसा ही है कि आप इसमें दो ऑप्शंस में कंफ्यूज होंगे, तो दैट्स वाई जस्ट राइट, है ना। देखिए आंसर, चलिए तो इसका आंसर टिक मारते हैं, क्या होगा। होपफुली आपने गेस किया होगा, मेरे को लगता है काफ़ी बच्चों ने फोर किया होगा या फिर टू किया होगा, है ना। तो देखो आंसर इसका होगा option number two which is fruit softening के टाइम पे इस ये जो एंजाइम है ये फ्रूट की सॉफ्टनिंग करेगा during the ripening of fruits, ठीक है, ड्यूरिंग राइपनिंग ऑफ फ्रूट। तो वैसे हम जानते हैं कि हमने इस वाले एंजाइम को कहाँ पे देखा है, हमने इसको देखा है इनसाइड टोमेटो। टोमेटो फ्रूट में हमने इसको देखा है कि जब भी राइपनिंग का समय आता है ना, so at the time of ripening ये जो एंजाइम है ये अबंडेंट मात्रा में प्रेजेंट होता है हमारे टमाटो के अंदर। So it is present in abundant amount. Fine, तो काफ़ी मात्रा में ये आपको मिल जाएगा इसके अंदर। और क्या करता है बेसिकली ये आप एक तरीके से डिग्रेडेशन करता है किसकी, उस सेल वॉल की जो लेयर है ना, सो वहाँ पे प्रेजेंट होगा। और क्या करेगा, degradation of wall of fruit, degradation of wall of fruit, जिसकी वजह से हमारा फ्रूट क्या हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। और किस चीज़ को डिगार्ड करता है, कौन सी वॉल, जो कि पैक्टिन से बनी होगी, जो पैक्टिन की वॉल है उसको ये डिगार्ड कर देगा। That is a problem. तो आप कह सकते हैं कि जो ये एंजाइम है पीजी विच इज पॉलीगैलेक्टोन्यूरेज, ये, आ, जो सॉफ्ट जो वॉल होती है उसको बेसिकली डिग्रेड कर देगा। डन। नेक्स्ट पे आते हैं, वेजिटेबल्स में इसको हमने नहीं ऑब्जर्व किया है, ना ही ये उसमें होता है। तो बेसिकली जो फ्रूट्स है ना उनकी वॉल्स में आपको ये देखने को मिल जाएगा। स्पेसिफिकली हमने इसको टमाटो में ऑब्जर्व किया है। Fifth question, the first transgenic commercial crop जो है an insect cotton variant in India was grown in. किस टाइम पे पहली जो ट्रांसजेनिक क्रॉप है कॉटन की, बीटी कॉटन की ये बात कर रहा है, वो कब बनाई गई थी इंडिया के अंदर? तो आंसर होगा 2001। ठीक है, C is the correct answer. बाकी हाँ, यहाँ पे आप कुछ अलग डेटा स्टोर कर सकते हैं, मीन्स ये क्वेश्चन कुछ लाइक ऑप्शंस ऐसे ना आके कुछ अलग ऑप्शंस आ सकते हैं, तो उसके लिए आपको कुछ डेटा पता होना चाहिए, वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। फाइन, तो सॉल्यूशन की बात कर सकते हैं। सॉल्यूशन में मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले अगर वर्ल्ड की पूछे कि वर्ल्ड की सबसे पहली ट्रांसजेनिक क्रॉप कौन सी थी, so in world first transgenic crop that was, वो थी आपकी टबैको प्लांट। एक मिनट देख लूँ मैं, है ना, शायद ये क्वेश्चन आपको आगे भी दिया हुआ है क्या, let me just check first. I don't think so, नहीं दिया ना, राइट, कोई बात नहीं, चलो ये देखते हैं। तो आप कैसे सबसे पहला जो वर्ल्ड में ट्रांसजेनिक प्लांट बनाया गया था that was tobacco. Tobacco plant जो है उसको एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट बनाया गया था, एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट, और इसको कमर्शलाइज किया गया था फर्स्ट टाइम पूरे वर्ल्ड के अंदर। वहीं अगर बात की जाए इंडिया के अंदर सबसे पहले बनाया क्या गया था, कौन सा transgenic crop, so in India, तो इंडिया के अंदर जो फर्स्ट ट्रांसजेनिक क्रॉप थी that was developed. पहली बनाई कौन सी गई और पहली कौन सी कॉमर्शलाइज की गई, दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। सबसे पहले बनाई गई थी आपकी बीटी ब्रिंजल, ठीक है, और सबसे पहले कॉमर्शलाइज कौन सी की गई थी, तो अगर कॉमर्शलाइज की बात की जाए तो पहली कॉमर्शलाइज जो की गई थी वो थी आपकी बीटी कॉटन, क्योंकि खाने वाली चीज़ को आप सिंपली नहीं कर सकते ना इजीली, बिकॉज वो हेल्थ से खेल सकती है। तो इट्स लाइक कॉटन जो है उसे हम खाते तो नहीं है, उसे पहनते हैं, तो इसलिए उसको सबसे पहले कॉमर्शलाइज किया गया था। फाइन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। तो ये डेटा आप याद रखिएगा पिछले क्वेश्चन में से। नेक्स्ट कह रहा है introduction of food plants developed by genetical engineering is not desirable because. तो आप जेनेटिकल इंजीनियरिंग से आप प्लांट्स बना तो लीजिए, ठीक है, रिकॉम्बिनेंट या जी एम ओज की डेवलपमेंट आप कर लीजिए, मगर वो इतना ज़्यादा फिजिबल नहीं है यूज़ करना, है ना, मार्केट में, या फिर उसको प्रैक्टिकल नहीं है इतना लेके आना, इतना ईजी नहीं है। तो कारण क्या है उसका? Just because economy of developing countries में सफ़र फ्रॉम दिस. आप ऐसी क्रॉप्स बना तो दीजिए जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, लेकिन उसको जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो सफ़र लाइक वो उसे अडॉप्ट नहीं कर पाएंगी। These products are less tasty, तो टेस्ट का तो कुछ फ़र्क नहीं होता है ना, टेस्ट तो सेम ही होता है। This method is costly because ये मेथड कॉस्टली होता है, या फिर देयर इज अ डैमेज या danger of introduction viruses and toxins into the crops. तो क्रॉप्स में मतलब ऐसी क्रॉप्स को कंज्यूम करना तो डेंजर रहेगा कि यार कोई वायरस इन्फेक्शन ना हो जाए हमें, क्या कारण है? तो होपफुली आपने सोच लिया होगा इसका आंसर। चलिए, तो अगर बात की जाए ना आंसर की, तो देखो लास्ट ऑप्शन सही है, मगर हम इसको टिक नहीं करेंगे, क्योंकि एनीवेज जब भी आप कोई जीएमओ बनाते हो तो उसकी प्रॉपर टेस्टिंग की जाती है, ऐसी डायरेक्टली लॉन्च नहीं होता। तो अगर वो लॉन्च हो गया है इसका मतलब उसकी प्रॉपर टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है, अब वो कोई डेंजरस टॉक्सिन नहीं बना रहा होगा, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। कॉस्टली होता है, हाँ होता है, लेकिन मोर प्रिफर्ड आंसर आपका ए होना चाहिए, बिकॉज आप जीएमओ जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स बना तो लीजिए, लेकिन जब आप उसे लॉन्च करेंगे तो आपको पता है दे आर वेरी एक्सपेंसिव। उनको बनाने के लिए, उनके मेंटेनेंस के लिए, उनको time to time experimental test करने के लिए बहुत पैसा लगता है, तो वो बहुत एक्सपेंसिव होने वाले हैं। And because of that purpose जो डेवलपिंग कंट्रीज है वो उसे अडॉप्ट कर ही नहीं पाएंगे, राइट। तो anyways option number A is going to be the correct answer. That is a reason कि ये प्रैक्टिकली आप इसे लॉन्च इतना करना इतना आसान नहीं होगा, बिकॉज जीएमओ जो होते हैं they are very costly, very costly and required time to time management and experimental test. तो एक्सपेरिमेंटल टेस्ट करने पड़ते हैं उन पे, मैनेज करना पड़ता है उनको, दैट इज़ अ रीज़न कि वो इतना ज़्यादा फिजिबल नहीं है। फाइन, सेवन क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहे हैं the most likely reason for the developing of resistance against the pesticides in insect damaging a crop. तो क्या कारण है कि आ, क्या कारण हो सकता है कि developing of a resistance against a pesticides, कि एक क्रॉप में जो पेस्ट है वो पेस्टिसाइड्स के अगेंस्ट रेसिस्टेंस डेवलप कर रहे कर लेते हैं, तो इनमें से किस कारण की वजह से? गेस किया, देखिए आंसर।
चलिए आंसर देखते हैं इसका। समय का पहिया चलता है। तो बात की जाए तो रैंडम म्यूटेशंस की वजह से ऐसा होता है, ठीक है। आप जानते हैं कि आपने जब एवोल्यूशन पढ़ा होगा, है ना, द ब्यूटी ऑफ बायोलॉजी, तो एवोल्यूशन में हम जानते हैं कि नेचुरल सिलेक्शन होता है, डार्विन ने सिखाया था हमें। तो इट्स लाइक छोटे छोटे जो बैक्टीरियाज हैं उन सब में क्या होता है, अगर आप उसे एक्सपोजर दोगे किसी एंटीबायोटिक लाइक किसी एंटीबायोटिक से, तो इन दैट केस क्या होगा, आ, उनमें से कुछ ऐसी कॉलोनीज होंगी जो कि उसके लिए रेसिस्टेंट हो जाएंगी और फिर आगे नेक्स्ट आने वाली प्रोजेनीज में वही ट्रेट जो है पास होगा, and that's how the whole species will become resistant to this. Okay, तो अगर एक पेट्री डिश में हमने बहुत सारी ई कोलाई जो है डेवलप करवाई हैं, इनमें से आपने स्प्रे किया क्या एंटीबायोटिक, तो क्या होगा, इनमें से काफ़ी सारी तो मर जाएंगी, लेकिन अगर एक भी बच गई ना तो वो जो एक दो बची हैं यही जो है आगे जाके डेवलप कर देंगी एक नई colony, new species with antibiotic resistance, ठीक है। और अब जो पूरी स्पीशीज है ये सारी की सारी स्पीशीज क्या हो जाएंगी, एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट हो जाएंगी। फाइन। तो इस तरीके से रैंडम म्यूटेशंस, इसके दो कारण हो सकते हैं, या तो कोई रैंडम म्यूटेशन हो गई हो इनके अंदर, रैंडम म्यूटेशन हो गई हो, या फिर आप कह सकते हो कि इन इन्हीं वाले के अंदर क्या हो गया हो, कोई एक्सटर्नल फैक्टर लाइक रेडिएशंस जो हैं बाहर की, तो इंटरनल फैक्टर तो रैंडम म्यूटेशंस हो सकता है, that is a internal factor, internal factor. और जो एक्सटर्नल फैक्टर है वो क्या हो सकता है, रेडिएशंस, ठीक है, जैसे अल्फा गामा ये वाली रेडिएशंस अगर उस पर गिरे हों तब इस वजह से भी क्या हो सकता है, इंटरनल चेंजेस आ सकते हैं। तो option number A is the correct answer. Eighth पे आ जाओ। The transgenic animal are those who have the foreign DNA in some of their cell, foreign DNA in some of, like all of their cell, foreign RNA in all of their cell, या फिर both first and third is the correct answer. कीजिए गेस। तो देखो सारे क्वेश्चन जो हैं, actually this is a truth कि यार, like I I still remember जब मैंने ये क्वेश्चंस निकाले हैं आपके लिए, इन क्वेश्चंस को निकालने के लिए मैंने कुछ 138 क्वेश्चंस पहले लगाए थे, उन 138 में से आपके 30 क्वेश्चंस जो है निकाल के मैं लाया हूँ। तो it's like these are the one जो थोड़े से कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस मैंने ढूंढे हैं। It's like not that easy and not that hard कि जो NEET के लेवल के पार ही हो जाए। तो इस लेवल के सवाल NEET में आ जाते हैं। कोई अगर आपसे कह रहा है कि भाई A plus B is equals to C, तो इट्स लाइक ये तो फुद्दू बना रहे हैं आपको, है ना। तो इट्स लाइक इतने ईजी सवाल भी नहीं आते कि टू प्लस टू कितना होता है, फोर होता है, ऐसे सवाल भी नहीं आते। तो इट्स लाइक थोड़े से लेवल ठीक ठाक होना चाहिए। अगर आप ये आपको सवाल बहुत आसान लग रहे हैं तो इट मीन्स आपकी प्रिपरेशन ओके ओके है, फाइन। चलिए बात करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल कौन होता है। तो ट्रांसजेनिक या फिर जीएमओ एनिमल वो होता है जिसकी सारी की सारी सेल्स जो है ना वो उसके अंदर फॉरेन डीएनए इंसर्ट हो गया हो, ठीक है। इट्स नॉट लाइक कि आपने कोई एक फॉरेन डीएनए लेके अपनी हाथ की एक सेल में डाल दिया तो आप ट्रांसजेनिक एनिमल बन चुके हो। नो, एक ट्रांसजेनिक एनिमल जैसे रोजी हमने बनाई है, है ना, डॉली, पॉली, मॉली, ये सब कुछ जो हमने बनाए हैं ना, इन सब में क्या है, इनकी सारी की सारी सेल जो है ना वो जेनेटिकली मॉडिफाइड है। तो ये आप कैसे कर पाते हो, you can achieve this, can be done only when जब आप फॉरेन डीएनए जो है ना फॉरेन डीएनए को इंसर्ट कर दो होस्ट के एग के अंदर या जाइगोट के अंदर, जिसमें क्या होगा, आगे जाके माइटोसिस होगी और माइटोसिस से जो न्यू सेल्स बनेंगी they all will be genetically modified cells. Fine. So इस तरीके से आप एक लाइक ट्रांसजेनिक एनिमल बना सकते हो। आते हैं नाइन क्वेश्चन पे, saying that genetically engineering is possible because. तो इन चारों ऑप्शन में से किस वजह से जेनेटिकल इंजीनियरिंग जो है वो पॉसिबल हो पाई है? Guess the answer. देखें तो जेनेटिकल इंजीनियरिंग जो है पॉसिबल क्यों हो पाई है? जस्ट because कि हमारे पास काफ़ी सारे टूल्स हमने डेवलप किए थे। कौन कौन से टूल्स? हम जानते हैं कि हमने एंजाइम्स हमारे पास हैं, हमारे पास वेक्टर अवेलेबल है जो एज अ टैक्सी काम करेगा, हमारे पास होस्ट अवेलेबल है जिसके अंदर हम जीन क्लोनिंग कर लेंगे। तो it's like in तीनों कारणों की वजह से ही हमारी जेनेटिकल इंजीनियरिंग पॉसिबल हो पाई है। उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? एंजाइम्स के अंदर पाया जाने वाला restriction endonuclease. Restriction endonuclease. Sir इसको आप सबसे इंपॉर्टेंट क्यों कह रहे हो? क्या और चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है? हैं, लेकिन इसके बिना काम चलता ही नहीं है ना। It's like surviving के लिए वाटर ज़रूरी है, ऐसे ये ज़रूरी है। तो it's like आप कह सकते हैं कि ये वो है जो कि आपके एक पर्टिकुलर डीएनए सेगमेंट्स में से छोटा सा पीस काट के आपको देगा, ठीक है। अदरवाइज पूरे लंबे डीएनए को लेते हुए कहाँ घूमोगे तुम? Not possible, right. तो आप कह सकते हैं कि we can cut the DNA at a specific site by endonucleases like DNase. This is wrong because endonuclease कोई डीएनए नहीं होता, एंडोन्यूक्लियस जो है वो एक तरह का न्यूक्लियस होता है। फाइन। तो क्या होना चाहिए अगर ये ऑप्शन सही नहीं है तो? Restriction endonuclease purify from bacteria can be use in vitro, या option number D is the correct answer. Third option सही होता लेकिन यहाँ पे डीएनएज नहीं आना चाहिए because वो डीएनए को काट नहीं रहा। It's like DNA को छोटे छोटे पार्ट्स में डाइजेस्ट थोड़ी ना कर रहा है वो डीएनए को। डीएनए को स्पेसिफिक पोजीशन से क्या कर रहा है, एक तरीके से वो कट कर रहा है, ठीक है, और आपको एक एज it is fragment दे दे रहा है। डीएनए क्या करता है, डीएनए तो प्रॉपरली डाइजेस्ट कर देगा पूरे डीएनए को, वो नहीं करना हमें, ठीक है भाई। जिससे तुम, जिससे तुम्हारी रोटा पानी, रोटी पानी चल रहा है उसे लात थोड़ी ना मारोगे। तो it's the same thing. Restriction endonuclease purified from the bacteria can be use in vitro. Yes, तो जो बैक्टीरिया से हम इन रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस को निकालते हैं उसको आप एज अ इन विट्रो मतलब टेस्ट ट्यूब में, लेबोरेटरी में इस्तेमाल कर सकते हैं। And from where we get get these things, हमें ये हमें मिलता है बैक्टीरिया से, मीन्स मोस्टली हमें बैक्टीरिया से मिलता है। फाइन, नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन देखो, कह रहे हैं which of the following is effective against viruses. Viruses के अगेंस्ट इनमें से कौन सा ज़्यादा इफेक्टिव होगा? पेनिसिलिन, इंटरफेरॉन, टेट्रासाइक्लिन या फिर ऑल ऑफ these. Easy है, है ना। हम जानते हैं कि जो पेनिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन है these are antibiotics, और जो एंटीबायोटिक्स हैं they are effective against, effective against bacteria.
या फंगसेस, ठीक है। लेकिन हाँ, जो इंटरफेरॉन है वो आपका क्या है, वो एक तरह का प्रोटीन है that is going to be effective on viruses. ये वायरसेस के अगेंस्ट इफेक्टिव होगा, जो कि आपकी नेबरिंग सेल्स को एक तरीके से इंफॉर्मेशन देता है कि भाई वायरस एंटर कर चुका है और अपने आप को बचा लो, ठीक है। और ये क्या करेगा, ये एंटीवायरल प्रोटीन होता है एक तरह का। It is what, it is a anti viral protein होता है जो क्या करता है, stop translation, stop translation in virus. तो वायरस में जो ट्रांसलेशन होने वाली है उसको स्टॉप कर देगा, and that's why this is the correct answer. Fine, next पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 देखो, कह रहा है which of the following is use in developing transgenic plants. तो इनमें से किसको आप एज अ, यूज कर सकते हो in developing like transgenic plants. तो अगर आपको ट्रांसजेनिक प्लांट बनाना है तो उसके लिए आप इन चारों में से किसका इस्तेमाल करेंगे? राइजोबियम स्पीशीज़ का, we have multiple type of rhizobium species, Agrobacterium tumefaciens का, या बैसिलस सबटाइटलिस का, या स्यूडोमोनास डेंट्राइफेशियन का। तो ये तो हमने सिलेबस में ही नहीं सुना, इसे तो काट दो। B is the correct answer because आप जानते हैं कि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियम जो है इसका इस्तेमाल करते हैं हम किसके लिए, we use it as a vector in the case of plants. और एनिमल्स के केस में हम कौन से वेक्टर का इस्तेमाल करते हैं? एनिमल्स में आप इस्तेमाल कर सकते हो रेट्रोवायरसेस का। फाइन, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 12। अरे हाँ जी, saying one of the following pair is incorrect. इन चारों में से कोई एक पेयर जो है वो गलत है। Let's deal with this. कौन सी पेयर गलत है? One of the following pair is incorrect. तो प्लाज्मिड जो है small piece of extra chromosomal DNA होता है बैक्टीरिया में। इंटरफेरॉन जो है एक एंजाइम है that interfere with the DNA replication. Cosmid जो है एक वेक्टर है that carry the DNA fragment in the host cell, एक लार्ज डीएनए फ्रैगमेंट को ये कैरी कर सकता है। और जो माइलो, आ, माइलोमा जो है वो एक एंटीबॉडी प्रोड्यूसिंग ट्यूमर सेल्स होती है। हाँ जी, तो भाई ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका इनकरेक्ट है because यहाँ पे बात कर रहा है डीएनए रेप्लिकेशन। मैंने आपको पहले ही सिखाया कि जो, आ, इंटरफेरॉन है वो किस चीज़ में इंटरफेयर करता है, DNA, like a kind of a translation में। तो इट बेसिकली स्टॉप ट्रांसलेशन, ठीक है। रेप्लिकेशन में ये कोई रोल प्ले नहीं करता, लेकिन जो ट्रांसलेशन होने वाली है, प्रोटीन्स बनने वाले हैं, उनको रोक देगा। फाइन, 13 पे आते हैं, saying that BT toxin is obtained from a prokaryotes and is. तो जो बीटी टॉक्सिन जो है इसको आप ऑब्टेन करते हो प्रोकैरियोट से, और बीटी टॉक्सिन क्या है, एक तरह का इंट्रासेलुलर क्लस्टलाइन प्रोटीन है या फिर extra cellular. Now this is the point जहाँ पे आप कंफ्यूज होंगे, बट हाँ ऐसी गलतियों से हम सीखने वाले हैं ना, तो ये सवाल हमारे लगाने ज़रूरी है। चलिए आंसर देखें इसका।
Pause the video, अभी भी नहीं लगाया तो बेशर्मो लगा लो, अब तो लगा लो, राइट। चलिए, तो what is going to be the answer? The correct answer for this question is option number B. B is the correct answer. Intracellular crystalline protein जो है, बीटी टॉक्सिन एक तरह का इंट्रासेलुलर क्रिस्टलाइन प्रोटीन होता है, ठीक है, जो कि एक्टिवेट होगा जब उसको एल्कलाइन, पीएच मिलने वाला है। फाइन, नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 देखो। What happen when wheat field is inoculated with the rhizobium? जब आप वीट की फील्ड में राइजोबियम डाल दोगे तो उससे क्या होगा? क्या फर्टिलिटी ऑफ सॉइल इंक्रीज होगी, डिक्रीज होगी, नाइट्रोजन जो कंटेंट है वो सॉइल में इंक्रीज होगा, या फिर कोई चेंज नहीं आने वाला? दिस इज द क्वेश्चन जो पर्सनली मुझे पसंद आया। आप देखते हैं आप सही लगाओगे या नहीं। चलिए, तो आंसर जो होगा इसका वो क्या होगा? The correct answer is going to be option number, yes yes yes, option number A. हाँ, ये क्या हो गया सर? मैंने तो सी लगाया था, मैंने तो डी लगाया था, मैंने तो बी लगाया था। तो it's like answer A is correct because ये बात कर रहा है किसके अंदर? वीट के अंदर। काफ़ी बच्चों ने क्या सोचा होगा, काफ़ी बच्चे सोचेंगे सर राइजोबियम, अच्छा ठीक है, इजी सवाल है। राइजोबियम क्या करता है? एक तरह का बैक्टीरिया है जो कि नाइट्रोजनस वैल्यू को इंक्रीज करता है सॉइल में, तो फर्टिलिटी को इंक्रीज करेगा। लेकिन गलत है क्योंकि ये वीट की बात कर रहा है। आपको पता होना चाहिए कि राइजोबियम जो होता है वो कहाँ पे काम करता है। राइजोबियम जो है ये एक बैक्टीरिया है जो बेसिकली एसोसिएशन फॉर्म करता है किसके साथ? Association with legume plants. Legume plants, जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं, जैसे कि आपकी सोयाबीन हो गए, ठीक है, पी हो गया, बीन्स हो गई, ठीक है, तो लेंसलेट्स हो गई, ठीक है, ये सब जो है ना, इन सब के प्लांट्स की अगर आप बात करोगे तो इनके अंदर पाया जाएगा आपको क्या, आपका राइजोबियम राइस के अंदर, वीट के अंदर, इनके अंदर नहीं पाया जाता। फाइन, तो इनके अंदर फ्रैंकिया हो सकता है, ठीक है, फ्रैंकिया हो सकता है, राइजोबियम नहीं होगा। नेक्स्ट 15 क्वेश्चन देखो, कह रहा है vaccine produce through recombinant DNA technology are. तो जो वैक्सीन हम बनाते हैं क्या ये हेपेटाइटिस के लिए होती हैं, पोलियो के लिए होती हैं, फूड एंड माउथ डिसीज के लिए होती हैं, या फिर ऑल ऑफ these सबके लिए होती हैं। नाउ अगेन कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन, because हमने सिलेबस में क्या पढ़ा हुआ है कि पोलियो वैक्सीन जो है वो हम बनाते हैं basically with the help of recombinant technology, जिसके लिए हम मंकीज या फिर माइस का इस्तेमाल करते हैं टेस्टिंग पर्पज़ के लिए, राइट। चलिए गैस करते हैं। चलिए तो देखिए भाई, हेपेटाइटिस की वैक्सीन भी बनाई गई है और हेपेटाइटिस की वैक्सीन कैसी होती है? Antigen surface, antigen surface based, भाई आपको ये बात तो पता होगी ना कि जो वैक्सीन्स होती हैं वो अलग-अलग टाइप की होती हैं, first generation, second generation, third generation. तो जो हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन होती है वो एंटीजन सरफेस के ऊपर बेस्ड होती है। दूसरी बात करें पोलियो की जो वैक्सीन होती है वो कैसी होती है, वो अटेन्यूएटेड या फिर आप कह सकते हैं कि एक तरीके से इनएक्टिवेटेड या वीकेंड वायरसेस। तो जो पोलियो का वायरस होता है ना, पोलियोमेलाइटिस, उसको, उस वायरस को बेसिकली हाफ किल्ड या फिर वीक करके आपकी बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया जाएगा ताकि वो कोई डिसीज कॉज ना कर सके, लेकिन आपकी बॉडी उसको पहचान लेगी और उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बना देगी। तो इसमें आप कैसे, कैसे वायरस का इस्तेमाल कर रहे हैं, वीकेंड या फिर अटेन्यूएटेड या फिर इनएक्टिवेटेड, इनएक्टिवेटेड वायरस। तो इसका इस्तेमाल करते हैं। अगेन इसको आप यूज़ कर सकते हैं इसमें डीएनए टेक्नोलॉजी। और नेक्स्ट कह रहा है कि vaccines for food and mouth, इसमें भी आप वैक्सीन्स का इस्तेमाल करते हैं, आ, लेकिन ये जनरली इस्तेमाल इस्तेमाल होती है एनिमल्स के ऊपर। तो एनिमल्स के लिए जो वैक्सीन्स बनाई जाती है ना वो बेसिकली ये वाली होती है, ठीक है, वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इन डिसीज़ के लिए उन वैक्सीन्स को बनाया जाता है and that is veterinary medication. तो वेटरनरी मेडिकेशंस में आप इनका इस्तेमाल करते हैं। That is how we can say option number D is the correct answer. सारी की सारी आप डीएनए टेक्नोलॉजी की मदद से बना सकते हैं। 16 question, the protein toxin produce bacteria use to control the biological pest is. तो टॉक्सिन प्रोड्यूसिंग जो बैक्टीरिया है ना वो कौन से बायोलॉजिकल पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए जो बनाया जाता है वो क्या है बेसिकली? तो वो कौन सा, कहाँ से, कहाँ से निकालते हैं उसको हम? बेसिलस थुरिंजिएंसिस से निकालते हैं। बहुत सिंपल सा सवाल था ये तो, है ना। तो इट्स लाइक गुड क्वेश्चन। कब? जब यहाँ पे ऑप्शन में से एक ऑप्शन में लेपिडोप्टेरियंस आ जाता, बिकॉज तब बच्चों को ना इंग्लिश पढ़नी नहीं आती। काफ़ी बच्चे तो मैंने ऐसे देखे हैं कि यार कोचिंग्स वगैरह में जिनको क्वेश्चन की इंग्लिश की हिंदी फ्रेमिंग ठीक से नहीं आ पा रही है, राइट। तो इट्स लाइक पूछ रहा है कि प्रोटीन टॉक्सिन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया, जो प्रोटीन है वो कहाँ से निकालेंगे, है ना, इसकी बात कर रहे हैं ना, आगे इस लिखा हुआ है, तो इसीलिए तो उसने ये उसका सवाल नहीं है, this is not the question, the question is this one, ये क्वेश्चन है उसका, फाइन। तो इसलिए आंसर वहाँ पे लेपिडोप्टेरियंस या फिर डिप्टेरियंस या कॉलेप्टेरियंस ना आके बेसिलस थुरिंजिएंसिस ही आता। 17 क्वेश्चन देखो, which one of the following is correct statement, कौन सी स्टेटमेंट सही है आपको ये बताना है। गेस द आंसर लगाया, देखें तो बीटी जो है, in BT cotton indicates the genetically modified organisms produced through biotechnology. क्या बीटी कॉटन में जो बीटी शब्द है उसका मतलब क्या ये होता है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है? हाँ, वो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म तो है, मगर बीटी का मतलब ये नहीं होता। बीटी का मतलब होता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, राइट। तो सोमैटिक हाइब्रिडेशन नहीं, एंटीकोएगुलेशन नहीं, Flavr Savr tomato has enrich, okay one minute, Which have improved the taste. Uh, anticoagulation hirudin is being produced through the transgenic Brassica napus seed. Hybridization is used. तो एज ऑफ नाउ हम इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए ही लगाएंगे बिकॉज और ऑप्शन जो हैं वो अवेलेबल ही नहीं है। वैसे एग्जैक्टली इसका मतलब बीटी का मतलब ये नहीं होता, लेकिन हाँ जो बीटी जो होता है in BT cotton indicates that it's a genetically modified organism, आप इसे मान सकते हैं। लेकिन एक्चुअली में वो बीटी क्या इंडिकेट करता है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस को इंडिकेट करता है। फाइन, तो एज ऑफ नाउ आप इसका आंसर ये ऑप्शन नंबर ए लगा सकते हैं, कोई ऑप्शन ही नहीं है ना, कुछ तो लगाना पड़ेगा। फाइन, तो गलत नहीं है एक तरीके से, मगर इससे और बेटर ऑप्शन आपको मिल सकता था जो कि ऑप्शन में नहीं दिया। तो एनीवेज हम इससे खुश हैं। नेक्स्ट देखो क्या कह रहा है, which of the following is true, कौन सी स्टेटमेंट सही है आपको ये बतानी है। फाइन, तो ये तीन वर्ड्स हैं जो इस चैप्टर की एंडिंग में आते हैं, बच्चे अगेन उसको रीड नहीं करते हैं, है ना, बिकॉज बहुत लाइट ले जाते हैं उसको, और एनसीईआरटी उस लाइट के साथ ही खेल जाता है और तुम्हारी बत्ती गुल हो जाती है ना। देखो in, uh, bio war is used, okay आप खुद रीड कर लीजिए एक बार, पॉज द वीडियो फास्ट। चलिए आंसर देखते हैं इसका। तो जो आंसर होने वाला है इस सवाल का वो होगा, पहली बात तो बायो वॉर जो है is use of, is the use of biological weapons का इस्तेमाल करना अगेंस्ट ह्यूमन या उनकी क्रॉप्स के अगेंस्ट, ठीक है, सही बात है। बायोएथिक्स क्या होता है, this is unauthorised use of bio resources, traditional knowledges and related to the bio resources for commercial benefits. क्या बायोएथिक्स ये होते हैं? नहीं। और बायो पेटेंट क्या होता है, is the exploitation of resources of other nations without the proper authorisation. ये होता है आपका बायोएथिक। एंड ये जो बता रहे हैं ना, ये लाइन जो बता रहे हैं, this line is not bio patent, it is actually called as biopiracy. इसे आप बायोपायरेसी कहते हैं, और जो ये वाला है इसे आप बायो पेटेंट कहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक तरीके से मेरे को लगता है कि सिर्फ फर्स्ट वाला ही है जो सही है, ठीक है, only first is the correct one, right. So only first option जो है वही सही है, बाकी सारे ऑप्शंस गलत हैं, बिकॉज बायोएथिक्स जो होगा वो क्या होगा कि किसी चीज़ को इस्तेमाल कर लेना with some written form and documentation, तो वो ऑप्शन यहाँ पे कहीं मेंशन नहीं है। बायो पेटेंट आप जानते हैं ये नहीं होता, बायो पेटेंट इज लाइक किसी चीज़ को यूज़ कर लेना अंडर द डॉक्यूमेंटेशन और like, uh, by, by taking the permission. And biopiracy is this one जो रिटर्न एंड डेफिनेशन, एक्सप्लोइटेशन जो होता है वो बायोपायरेसी आएगा। तो इसको ना कीवर्ड्स की फॉर्म में याद करो, एक्सप्लोइटेशन वर्ड आएगा तो बायो, बायोपायरेसी हो जाएगा, ठीक है। बायोएथिक्स में आपके पास डॉक्यूमेंटेशन वर्ड्स आ जाएंगे, इस तरीके से आप इसको याद कीजिए। फाइन, तो ऑप्शन नंबर ए जो है अभी को फिलहाल सही है, बाकी सारे ऑप्शन जो हैं वो गलत है। Fine, this is wrong, this is wrong, this is correct. 19 पे आते हैं, कह रहा है the cultivation of BT cotton has been much in the news, the prefix BT means. अब आया ना असली सवाल, या दैट्स अ नाइस क्वेश्चन। तो कह रहा है कि बीटी कॉटन में जो बीटी है ना, इसका मतलब क्या होता है आपको ये बताना है। तो अब हम आंसर जानते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, carrying an endotoxin gene from the Bacillus thuringiensis, right. ये मतलब होता है इस बीटी का। सिंपल, नेक्स्ट पे आ जाए, 20 question, the construction of first recombinant DNA was done by using the native plasmid. यहाँ पे याद रखना कि इस सवाल को अटेम्प्ट करने से पहले सवाल को खुद से एक बार फिर से रीड कर लीजिए। ये नेटिव प्लाज्मिड के बारे में पूछ रहा है आपसे।
कर लिया अटैम्प्ट? ओके, तो आपको पता है कि सबसे पहला जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो किसने बनाया था? कोहन और बॉयर ने बनाया था, ठीक है। इसके अलावा सेकंड बात क्या आती है, कौन से वाले बैक्टीरिया को उन्होंने इस्तेमाल किया था? सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम। वहाँ से उन्होंने क्या किया, उनका नेटिव प्लाज्मिड को इस्तेमाल किया और एक ई कोलाई से एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट जीन ला के उसके अंदर इंसर्ट कर दिया और फिर इसको वापस डाल दिया ये सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम के अंदर, and that's how this bacteria become antibiotic resistant. Fine. तो क्या हुआ था इसमें, पहली बात तो जो कोहन है, Cohen and Boyer, they are the one who first discovered R DNA. Fine. कैसे किया? फॉर दिस पर्पस उन्होंने क्या इस्तेमाल किया? For this they used what? They used Salmonella typhimurium, ठीक है। तो सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का उन्होंने इस्तेमाल किया और बेसिकली कैसे किया उन्होंने, एक यहाँ से प्लाज्मिड निकाला, that is going to be a native plasmid, native plasmid. और ये प्लाज्मिड किसका था? ये था सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का, ठीक है, सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम। फाइन, हम्म, ओके। और साथ में उन्होंने क्या किया, किसी ई कोलाई से एक एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट जीन निकाल दिया, ई कोलाई से एक एंटीबायोटिक रेसिस्टेंट जीन निकाल दिया और उस जीन को इन्होंने क्या कर दिया, इसके साथ मिला के सबसे पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए तैयार किया था, जिसमें क्या था, ये तो था प्लाज्मिड, नेटिव प्लाज्मिड, साथ में क्या लगा हुआ था, ये फॉरेन जीन लगा हुआ था, and that's how they prepare the first recombinant DNA. Fine. तो बात की जाए जो नेटिव प्लाज्मिड था वो किसका था, वो नेटिव प्लाज्मिड जो है वो सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का था, that's why option number A B is the correct answer. Now काफ़ी बच्चों ने ऑप्शन नंबर ए लगाया होगा बिकॉज जो हमने वेक्टर इस्तेमाल किया एक तरीके से, या जो प्लाज्मिड है उसमें हमने किसको जोड़ा है, ई कोलाई को, मगर सवाल पूछ रहा है नेटिव प्लाज्मिड। फाइन, तो B is the correct answer. Next बात है twenty first, the genetically defected adenosine deaminase deficiency may cure permanently. तो एडीए डेफिशिएंट जो एससीआईडी है ना, उसको आप कैसे परमानेंटली क्योर कर सकते हैं? You can cure this permanently. तो आपको बताया था मैंने कि अगर इसका परमानेंट क्योर हमें चाहिए, परमानेंट क्योर, तो एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर बोन मैरो में से जो एडीए डेफिशिएंसी जीन है ना उसको निकालो, ठीक है। एम्ब्रियोनिक स्टेज में क्या करोगे आप, जो, आ, आपको बनाना क्या है, A D A C D N A, C D N A gene जो है ना from bone marrow, from bone marrow of normal patient, normal person, normal individual. इसमें से इस वाले जीन को निकालो और एम्ब्रियोनिक स्टेज में उसके अंदर, किसके अंदर, लिम्फोसाइट्स के अंदर ना, लिम्फोसाइट्स ऑफ, uh, स्टेम सेल, किसी स्टेम सेल के अंदर जो है उसको डाल दीजिए एम्ब्रियोनिक लाइफ में। That's how it can be permanently cure. तो आप कह सकते हैं क्या आंसर होगा इसका, uh, introducing the bone marrow cell producing ADA into the cell at the embryonic stage, या फिर periodic infusion of genetically engineering lymphocytes. तो पीरियोडिक इन्फ्यूजन तो परमानेंट क्योर हुआ ही नहीं इसका, है ना, और सेकंड भी नहीं होगा, लास्ट भी नहीं होगा, तो option number C is going to be the correct answer. बाकी यहाँ पे सेल्स की जगह पे क्या आना चाहिए, लिम्फोसाइट्स आना चाहिए, मगर still option number C is the correct answer. Fine, twenty second पे आ जाओ। कह रहा है sum of the characteristics of BT cotton are. BT cotton की इनमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक होती है? नाउ ये एक अच्छा सवाल है जिसमें आपको शायद आ, आंसर देख के ऐसा लगे कि यार मेरा आंसर तो कुछ और था, मेरा भी सही है सर, आंसर दूसरा ही क्यों बता रहे हैं, but you try it first. देखें, चलिए, तो इसका आंसर जो होने वाला है वो होगा option number D. Now wait करो, रुको, मैं समझा रहा हूँ। तो ऑप्शन नंबर सी क्यों नहीं है, ऑप्शन नंबर डी ही क्यों है? क्योंकि तो सी में कह रहा है कि high yield and production of toxin proteins crystalline which is like dipteran pest. तो आपको पता है कि यार बीटी में हम इस्तेमाल करते हैं क्या, बीटी जो होता है स्पीशीज वो किल कर सकती है किसको, कुछ स्पेसिफिक स्पीशीज को, स्पेसिफिक स्पीशीज को, ठीक है। और वो स्पेसिफिक स्पीशीज में कौन कौन सी स्पीशीज आती है इंसेक्ट की, वहां आती है आपकी एलसीडी, that is lepidopterians, coleopterians और डिप्टेरियंस, ये तीन आते हैं। इसमें से लेपिडोप्टेरियंस में कौन आएंगे आपके, बुलवॉर्म्स आ जाएंगे, ठीक है। और कॉलियोप्टेरियंस में क्या आ जाएंगे आपके, बीटल्स आ जाएंगे। और जो नेक्स्ट डिप्टेरियंस है इसमें क्या आएंगे, मॉस्किटोज आ जाएंगे।
मॉस्किटोज या फिर फ्लाइज, ये सब कुछ आ जाएंगे, ठीक है। और हमने एक डेटा और भी याद किया था इसमें, वो डेटा क्या था? द डेटा गोज लाइक, जो हमारे पास क्राई फर्स्ट ए बी है और क्राई फर्स्ट ए सी और जो क्राई सेकंड ए बी है ना, इनमें से हमने जानता, हम जानते हैं कि यार जो आपके पास फर्स्ट वाले हैं क्राई फर्स्ट ए बी, ये क्या करता है, ये कॉर्न बोरर पे अफेक्ट करता है, कॉर्न बोरर पे, और लास्ट के जो दो हैं ये बुलवॉर्म पे। तो अगर ये दो डेटा आपको याद है ना फ्रॉम दिस बीटी, तो I think this is more than sufficient, ठीक है। अब अगर आंसर पे आते हैं तो हम कह सकते हैं कि यार यहाँ पे तो डिप्टेरियंस लिखा हुआ है और बीटी जो है वो डिप्टेरियंस पे भी अटैक करता है, तो डिप्टेरियंस को भी किल कर देगा। लेकिन ध्यान से पढ़ो, यहाँ पे कॉटन की बात हो रही है और कॉटन्स पे जनरली जो है ना वो बुल वॉर्म्स अटैक करते हैं, कॉटन बुल वॉर्म्स, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ये नहीं लिखा हमने। सिर्फ यहाँ पे अगर बीटी लिखा होता ना तो बीटी में हम इस वाली स्टेटमेंट को कंसिडर कर लेते, सही है ये भी, लेकिन एज ऑफ नाउ ये गलत हो जाएगा because we have a more better option. कह रहा है हाई यील्ड बनेगी और रेसिस्टेंस प्रोवाइड करेगा बुलवॉर्म्स के against in the BT cotton, that is why option number D is the correct answer. Hopefully you are satisfied. अगर आप सेटिस्फाइड नहीं है तो just please let me know in the comment section, मैं इस आंसर के लिए एक शॉर्ट भी बना दूंगा, ठीक है। Next, an improved variety of transgenic basmati rice. तो बासमती राइस जो हमने बनाई है इंप्रूव वेराइटी, वो क्या है? तो आपको पता है कि उसमें विटामिन ए कंटेंट ज़्यादा है, है ना, जिसे आप गोल्डन राइस कह रहे हैं, तो हाई यील्ड देगा और विटामिन ए जो है उसमें ज़्यादा होगा। 24 देखो, Bacillus thuringiensis from form protein crystals which contain insecticidal proteins. तो बीटी जो है वो क्या करता है, एक प्रोटीन बनाता है, insecticidal protein. This protein is what? This protein is what? Does not kill the carrier, uh, bacterium which is itself resistant to the toxin, या bind to the epithelial cell of midgut of the insect, ultimately killing the pest or the insect. Yes, तो वो अल्कलाइन मीडियम में जाके एक्टिवेट होगा, अल्कलाइन मीडियम में जाके जो क्रिस्टलाइन प्रोटीन है ना, टॉक्सिन, वो एक्टिवेट होगा और एक्टिवेट होने के बाद जो एपिथेलियम सेल्स है ना इंटेस्टाइन में, तो जो एपिथेलियल सेल्स ऑफ मिडगट है, एंड हम कह सकते हैं it will act upon epithelium cells of midgut, और लास्ट में क्या कर देगा, परफोरेशन कॉज कर देगा, लास्ट में परफोरेशन कॉज कर देगा। फाइन, दैट्स हाउ किल, वो एंजाइम जो है वो किल हो जाएगा, and that is why B is the correct answer. 25 देखो, कह रहा था BT toxin is not a toxin to human beings because, तो बीटी टॉक्सिन जो है वो टॉक्सिन क्यों नहीं है? The pro BT toxin activation requires the temperature above the body temperature, या फिर बीटी टॉक्सिन जो है it's like only insect specific, या बीटी टॉक्सिन जो है formation from pre BT toxin required the Lower temperature like lower pH, क्या उसे और एसिडिक एनवायरनमेंट चाहिए या उसको हाईली एल्कलाइन एनवायरनमेंट चाहिए? तो एक्टिवेट होने के लिए उसको क्या चाहिए? हाईली एल्कलाइन एनवायरनमेंट। इस वजह से वो ह्यूमंस में कोई इम्पैक्ट कॉज नहीं करता। फाइन, 26 पे आ जाओ भाई, लास्ट के चार क्वेश्चंस बताएं, फटाफट से लगाते हैं इनको, मगर सीखते हुए, ठीक है, समझते हुए। टबैको रेसिस्टेंट जो प्लांट है to the nematode have been developed by introducing the DNA that produces. तो टबैको प्लांट मैंने आपको इस पूरे प्रोसेस को पिछले वाले सेशन में समझाया था, जो हमने इससे पहले क्वेश्चंस लगाए थे, उसका सेकंड आई थिंक फर्स्ट या सेकंड क्वेश्चन था जहाँ पे मैंने आपको प्रॉपरली ये आरएनए इंटरफेरेंस सिखाया था। तो अब मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ कि आपको आता है क्या होता है आरएनए इंटरफेरेंस, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि जो नेमाटोड है उसमें आप क्या लाइक जो इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं वो क्या करेगा, वो बोथ सेंस और एंटी सेंस दोनों को बना देगा, जिसकी वजह से क्या बन जाएगा, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन जाएगा, जिसकी वजह से no translation, no translation, fine. इस तरीके से वो जो नेमाटोड है वो किल हो जाएगा। That's the correct answer. 27 देखो, कह रहा है the gene that codes for BT protein specific to cotton bollworm. तो ये बुलवॉर्म की बात कर रहा है, तो बुलवॉर्म के लिए इनमें से कौन सा वाला होगा? Now it's a very good question, जो कि because NEET में आप सारे के सारे 32 चैप्टर्स लेके बैठे हुए हो, उन 32 चैप्टर में से एक चैप्टर का ये बेसिक सा पॉइंट याद रखना ना बहुत मुश्किल हो जाता है, और इसलिए ये सवाल काफ़ी अच्छा बन जाता है। फाइन, तो अगर देखा जाए तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? Option number cry first A B, cry first A C क्या होगा? तो कॉटन बुलवॉर्म जो होगा आपका क्राई फर्स्ट ए सी हो सकता है, या फिर आपका क्राई सेकंड ए बी भी हो सकता है यहाँ पे। तो हम ऑप्शन नंबर ए पे ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे अभी को, ठीक है, बिकॉज ऐसा कुछ तो होता ही नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं होता, ठीक है। और यहाँ पे ना ऑप्शन थोड़ा सा चेंज कर लो, it's like cry first A B. Now we can say option number A is the correct answer, ठीक है। Cry first A C is A C is the okay okay wait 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 question सही है, या थोड़ा सा ना मैंने भी गलती कर दी, वापस रीड करते हैं। तो देखा जाए देखो क्राई फर्स्ट ए सी ऐसा कुछ नहीं होता, जिस हिसाब से इसने दिया ना लिख के ए सी, ये स्मॉल सी होता है, फर्स्ट स्मॉल सी, और यहाँ लिखा हुआ है क्या सेकंड ए बी, और ये दोनों ही हैं जो क्या करते हैं, कोड करते हैं किसके लिए, बीटी बुलवॉर्म के लिए। अब ए तो होगा नहीं क्योंकि ये तो गलत लिखा हुआ है, तो यही हो सकता है। बाकी जो तीसरा बच गया, तीसरा वाला कौन है, cry cry first A B, and that codes for cotton bollworm या कॉर्न बोरर, कॉर्न बोरर, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था, है ना। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 कह रहे हैं the first transgenic plant release from like commercially, कौन सा पहला वाला था? तो कमर्शियली जो फर्स्ट था वो तो आप जानते हैं, इसने इंडिया की बात नहीं करी ना, इसलिए हम टबैको लगाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट 29, ठीक है, I will still, I will still confirm this question because this question is not mentioning whether world या फिर वेदर इंडिया की बात कर रहा है। ठीक है, वर्ल्ड पूछेगा तो आपको पता है टबैको आएगा, लेकिन वैसे आप, अ, बीटी कॉटन जो है वो लगाएंगे नॉर्मली। फाइन, ओके, अगर इसने वर्ल्ड मेंशन नहीं किया तो हम एक काम करते हैं, हम इसको इंडिया ही मान के चलते हैं, है ना। तो इसलिए आंसर नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा, BT cotton is the correct answer. Always remember this. अगर वो वर्ल्ड वर्ड मेंशन करेगा तब आप कॉटन पे जाएंगे, लेकिन अगर उसने वर्ल्ड वर्ड मेंशन नहीं किया तो आप सिंपली बीटी कॉटन को ही आंसर मान के चलने वाले हैं। फाइन, 29 देखो, which of the which kind of therapy was given in 1992 4 year girl, uh, that is ADA deficiency, which was a immunotherapy because the girl was suffering from SCID. ठीक है, severe combined immunodeficiency. Last question पे आते हैं, सेइंग दैट होपफुली आपने क्वेश्चन रीड कर लिया होगा। कह रहा है बायोपायरेसी जो है वो किस चीज़ से रिलेटेड होता है, ट्रेडिशनल नॉलेज से, biomolecules and, uh, regarding the bio resources से, या फिर, uh, बायो रिसोर्सेज से। तो यार इन सभी चीज़ों का एक्सप्लॉयटेशन करना बायोपायरेसी कहलाया जाएगा। एक्सप्लॉइट, एक्सप्लॉयटेशन करना एक तरीके से बायोपायरेसी कहलाया जाएगा। That why option number D is the correct answer, all of these. Fine, so shall we complete all these questions. Hopefully you enjoy this session और कुछ नया सीखा आपने होगा। आ, साथ में साथ आपने इस चैप्टर पूरा रिवाइज भी कर लिया है। एटलीस्ट आप अभी तक 60 क्वेश्चंस लगा चुके हो जो अच्छे सवाल हैं, है ना, पिद्दू सवाल नहीं है। इससे आपको ये चैप्टर अगर पढ़ना हो तो आप सिंपली यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं Lakshay Sir Biology और टॉपिक का नाम, आपको वो टॉपिक मिल जाएगा। You have any kind of suggestion for me, please let me know in the comment section, and if you like our efforts, please hit the like button. We'll see you in the upcoming classes. पढ़ाई करते रहें, सेफ रहें, बाय बाय, टेक केयर।